नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप सिर्फ अपने मोबाइल नंबर की मदद से आपके नाम से कितने सिम कार्ड निकाला गया है और कौन-कौन से नंबर के सिम कार्ड निकाला गया है आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से ही जान सकते हैं। और तो और यदि आपके नाम से कोई फ्रॉड सिम चालू है और उस नंबर के बारे में आपको जानकारी नहीं है या फिर यदि आप उस नंबर का उपयोग नहीं करते हैं तो आप उस नंबर को घर बैठे बिना कस्टमर केयर को फ़ोन या एसएमएस किए बिना बंद कैसे करें, इसके बारे में भी इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो यह वीडियो उन सभी लोगों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है जिनकी उम्र 16 वर्ष या उनसे अधिक है, क्योंकि हो सकता है उनके नाम से भी कोई फ्रॉड सिम निकाल करके कोई साइबर क्राइम जैसे खतरनाक कामों को अंजाम दे रहा हो और आपको उसके बारे में कुछ भी ना पता हो, तो अचानक पुलिस आपको साइबर क्राइम के जुर्म में गिरफ्तार भी कर सकती है। तो अगर आप इन सभी परेशानियों से बचना चाहते हैं तो आइए यह जानते हैं कि आपके नाम से कितने और कौन-कौन से सिम कार्ड चालू है, इसे देखने की ट्रिक के बारे में। तो दोस्तों, अब आगे का वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है, ध्यान से मेरे बताए गए स्टेप को देखें और समझें ताकि आगे आप इसे अपने मोबाइल में सही से कर पाएँ। दोस्तों, भारतीय दूरसंचार विभाग यानी डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन ने टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर्स के द्वारा ग्राहकों को धोखाधड़ी से बचाने तथा उनके हितों की रक्षा करने के लिए कई उपाय किए हैं। उन्हीं में से एक है telecom analytic for fraud management and consumer protection portal, जिसका शॉर्टकट रूप है tafcop और इसका वेबसाइट है T A F C O P D G telecom dot G O V dot in. इस वेबसाइट पे आपको आना है। इस वेबसाइट का इंटरफेस कुछ इस तरह दिखाई देगा और यहाँ पे इंटर योर मोबाइल नंबर में आपको अपना वह मोबाइल नंबर डालना है जो सिम आपके नाम से चालू है और फिर रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करना है, जिससे आपके इसी नंबर पे एक छः अंकों की ओटीपी आएगी और उसे यहाँ पे डालें। तो जब तक मेरे मोबाइल में ओटीपी आती है तब तक आप लोग इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और भी इसी तरह की महत्वपूर्ण वीडियो देखने के लिए। तो ओटीपी डालने के बाद वैलिडेट पे क्लिक करना है, जिससे यह वाली पेज ओपन होगी और आपको स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आना है, जहां आपके नाम से जितने भी सिम कार्ड निकाला गया है उसकी पूरी लिस्ट आप यहां से देख सकते हैं। साथ ही उसके मोबाइल नंबर के शुरू के दो तथा आखिरी के चार नंबर भी यहाँ आप देख सकते हैं। और यदि इनमें से कोई नंबर का यूज आप नहीं करते हैं या उसके बारे में आपको जानकारी नहीं है और आप उस नंबर की रिपोर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ ऊपर में नेम ऑफ यूज़र वाले ऑप्शन में सिम कार्ड जिसके नाम से है उसका पूरा नाम यहाँ टाइप करें और उस नंबर को सेलेक्ट करें जिसकी रिपोर्ट आप करना चाहते हैं और फिर दिस इज़ नॉट माई वाले ऑप्शन पर क्लिक करें, जिससे आपकी रिपोर्ट सबमिट हो जाएगी और आपको एक टिकट आईडी रेफरेंस नंबर यहाँ मिलेगा जो आपके मोबाइल में मैसेज में भी आ जाएगी। इस नंबर का यूज करके यहाँ से आप अपने रिपोर्ट को ट्रैक कर सकते हैं। यहाँ आप अपना टिकट नंबर डालें और ट्रैक वाले ऑप्शन पर क्लिक करें, जिससे आपका स्टेटस यहाँ पे दिख जाएगा। और यदि आप यह जानना चाहते हैं कि आपका सिम कार्ड किसके नाम से है तो आप हमें कमेंट करके बताएं। इसके ऊपर भी एक वीडियो चैनल पर जल्द ही अपलोड कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, मेरा काम था इस महत्वपूर्ण जानकारी को आप लोगों तक पहुंचाना। अब आप लोगों का काम है इस जानकारी को भारत के प्रत्येक नागरिक तक पहुंचाएं। तो इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि आप ही की तरह कोई और भी क्राइम में फंसने से बच जाए। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी तुरंत वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो को पूरी देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में। आपका दिन मंगलमय हो।